हाई गाईज तो आज हम लोग बनाने जा रहे हैं जटपट से दिल्ली में जो आलू चाट बिल्कुल वही ज्यादा लंबा प्रोसीजर नहीं है बस घर पे कुछ समान पड़ा होता है वो समान पक दि और जैसी दिल्ली में मिलती है न चाट बिल्कुल वही फ्लेवर वाली चार्ट बनेगी तो देर किस बात की चलिए रेस्पी स्टार्ट करते हैं हाई गाईज मैं हूँ आरियन और मेरे यूट्यूप चैनल पे मेरे प्यारे प्यारे वीवर्स का वेलकम तो चलिए आज के मज़ेदा रेस्पी बनाना स्टार्ट करते हैं रेस्पी स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिगा वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ मेरी वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा तो चलिए मेरे साथ मेरे किचन में चलिए आज की मज़ेदा रैस्पी बनाना स्टार्ट करते हैं जिसके लिए सबसे पहले हम लोगों को चाहिए मीडियम साइज के बॉयल पटेटोस यहां पर हम लोगों को मीडियम टू स्मॉल साइज के बॉयल पटेटोस चाहिए इनको हम लोग ऐसे काट लेंगे यह देखिए इनको हम सिरफ चार पोर्शन में काटेंगे यह देखिए बस इतना इतना है यह ऐसे ऐसे हम सबी पटेटोस को काट लेते हैं तो गाइस आप लोग देख सकते हैं तो गाइस आप लोग देख सकते हैं मैं अपने आक्ड़ को पॉइल पुटेटो को एकड़ आप लोग km कुछ तो गाइस से लिए हम लोग अपने आलो को जल्दी जल्दी निकाल लेते हैं आप लोग देख सकते हैं ये अच्छे फ्राई हो चुकी हैं फ्राई होने के साथ साथ से बहुत क्रिस्पी भी हो चुकी हैं तो इनको हम निकाल लेते हैं पहले ऐसे इनका सारा ओइल निकाल लेते हैं और बिलकुल इसी तरह से हम लोग अपना सेकंड बैच भी फ्राई कर लेंगे प्राइज आप लोग देख सकते हैं चाट के लिए यहां पर हमारे बॉयल और फ्राई डालो बिलकुल रेडी हैं अब हम इन में डालते हैं कुछ मसाले जैसे की हाफ टी स्पून जीरा पाउडर साथी में हम लोग इसमें डाल देते हैं हाफ टी स्पून रेड चिली पाउडर रेड चिली पाउडर के बाद हम लोग इसमें डालेंगे वाफ टीउपून गर्ममसाला, गर्ममसाला के साथ ही मेदे आपी स्वंसाल्ट तो जल्दी-जल्दी चल्दी हम एकलेज्ड़ मेद आलोग में मिला। मसालों के बाद में इसमें, हभ आप मैं डाल घान, यहां iemand मेरे पास के 4 और यहां के दाने 3 tsp टमेटो यानि की टमाटर यहां पे मैं डाल रहा हूं 3 tsp अनियन यानि प्यास अगर आप लोगों चाहें तो अकेला प्यास डालके इस चाट को बना सकते हैं साथ ही में मैं यहां पे डाल देता हूं 1 tsp ग्रीन चिली सबसे पहले हम लोग इन सब चीजों को अच्छे से मिला लेती है यह देखिया विल्कुल ऐसी अगर आपके पास बॉयल डालू पड़े हैं आपकी फ्रीज में तो यह चाट सिरफ 5 मिनिट में बनकर रेडी हो जाएगी अब हम लोग इसमें डाल देते हैं 3 tsp इमली का पल्प भाई चाट है तो कुछ खटा तो जाएगा ना तो अब बस इन चीजों को अच्छे से मिला ल जालू चाट बनकर बिलकुल रेडी है आप लोग देख सकते हैं लग रही है ना एकदम टेम्टिंग तो आज करेस्पी बनकर बिलकुल तयार है मिलते हैं फिर किसी दिन किसी और नहीं तड़कती फड़कती जिश के साथ अपका के लिए बाई टेक क्यार गुडबाई